CM योगी आदित नाथ इस वक्त मज़ पर मौझूद है, पोडियम पर पहुँच चुके हैं, CM क्या कह रहे हैं, इस खास मौके पर सुनते हैं उन्हें राधे, राधे, रिंदावन बिहारी लागी, यमना मैया की, राधे। एक दिन खूर्व, आज आयुजित यहां की विकास की तमाम प्रयोजनाओं के साथ ही, एक नए सांस्कृतिक कारिक्रम की शुरुवात करने की दिश से, मुझे आपके बीच में आने का सोभा के प्राप्त हुआ है, आज के समारों में जिनकास्तिवात प्राप्त हो रहा है, प्रच्की है हमारी सभी पूझे संदजन, उतरब्रदेश सरकार में मंत्री मंडल की मेरे सभी सयोगी, चौधरी लक्षमी नार्यन जी, प्रेटरन्यूम संस्कृति मंत्री सी जैवीर सिंग जी, यहां के प्रभारी मंत्री और प्रदेश के बेसिक सिक्सा विभाग के मंत्री सी संदीब सिंग जी, यहां के लोग्प्री असांसत और जनकावी कुछी तेर में फिर से आप मंचन देखेंगे, ऐसे इस्निमती हिमा माननी जी, माननी जांसत राज्य सवहास चौधरी तेजवीर सिंग जी, महापौर्ग सी बिनोत अग्रवाल जी, यहां के स्थानिय लोग्प्रीय विधायक और प्रदेश सरकार के पूरो मंत्री पंडि स्रिकान्त सरमा जी, माने विधायक बलदेव सी पुरन प्रकासी, माने विधायक गोवरधन सी मेक स्याम सिंग जी, माने विधायक माट सी राजेश चौधरी जी, विधान परिशत के मानने सबस्य स्यों प्रकास सिंग जी, चौधरी योगेश सिंग जी, जिना पंचैदत ध्यक्स सी किसंद चौधरी जी, म्रज तीर्थ विकास परिशत्योपा अध्यक्स से सैलजा कांत मिस्र जी उतरप्रदेश पाल अधिकार संबक्षन आयोग के अध्यक्स डॉक्टर देवेंदर कुमार सरमा जी बारती चंता पार्टी के हमारे जिला के अध्यक्स से निर्भे पांडी जी महानगल अध्यक्सि गंस्याम लोदी जी चेत्रिय महामंत्री से नागेंदर सिकरवार जी भुवन भूशन कमल जी आज केस भप्य आयोजन में हाँ पुरपस्तित ब्रद्चेत्र के मेरे सभिव पस्तित पैन और भाईयों मैं सबसे पहले आप सब को से किर्ष्न जन्वात सो और नंदत सो की भिर्दै से बढ़ाई देते वे आज आप सब की किरपास से आदरिय प्रद्धान मंत्री जी के मारत दर्सम में हमारे इस मंच पर उपस्तित जो हमारे मन्य जन प्रत्निदी हैं यहां के नोकल सांसर, अस्थाने माने विधायक, अन्य जन प्रत्निदी हो के सयोक्षे जो विकास की योजनाई यहां के लिए प्राप्त हुई हैं उनके लोकारपण का सो भाग्य मुझे से किस्टन जन्वात सो के एक दिन पूरू प्राप्त हो रहा है मैं इसके लिए भी आप सब को हिर्दे से बढ़ाई देते हुए आप काविनंदन करता हूँ, आप सब का स्वाग्य करता हूँ मैं आपका अभारी हूँ कि आपने सिवती हिमा मालनी जी के प्रति अपनत्तों का भाओ दिखाते भी तीसरी बार उन्हें प्रचंट बहुमत के साथ विजई बना करके भीजा और इसलिए उसके प्रति भी कृतकिता के आपित करने का इच्छा इच्छा उसर नहीं हो सकता था कि मैं स्री कृष्ण जन्मोत्सों के आयुजन में भागिदार बनू प्रभु की लीला और उनकी किर्बा को भी देखने का उसर प्राप्त होगा साथी ब्रजवास्यों को उनके द्वारा यहां पर स्लीमभी हमामाली जी को चुनाओं चिता करके भीजने के बाद जो रिण हम लोगों के उपर है उसको और रिण करने के लिए प्रियास करके कुछ विकास की प्रियुजनाओं के मात्यम से वाद के विकास में हम सहभादी बन से और उसी करम में मैं आज आपके पास आया हूँ आपके बीच में आया हूँ यह मारा सुभा क्या है कि जो हम यहां की बात करते हैं पूरी दुनिया के अंदर इस भूमी के प्रती लोगों के मन में अता आकर संड है और लोग इस बात के प्रती उच्शुक रहते हैं सच मुझ प्रधानमंत्री जी जब बात विकास और विरासत की करते हैं तो विरासत यही जो आपके पास रही अथाती कितना संप्रिद है मैं भी सुनता था चौधरी लक्षमी नायन जी से यहां के मान जन प्रतनिदियों से और मुझे प्रसंता है कि यहां के पूज्य संतों के साथ बरतीर विकास परिस्वत ने और यहां के जन प्रतनिदियों ने इस बात का उले किया है कि भगवान स्री कृष्ण का 5211 जन्मत्सों का ये आयुजन इस बार इस भूमी में इस आयुजन के साथ हम जोडने जा रहे हैं आप सोचो दुनिया के अंदर कोई देश ऐसा है कोई मत मजभ संपरदाई ऐसा है जो एक कह सकता हो कि उनकी उत्पती भी इतनी पुरानी हुई हूए किसी के पास प्ञाश एक प्रहनु दूनिया के अंदर कोई सैख्ट कोई संपरदाई कोई मत मजभ अपने आपको उस से पुराना नहीं बता सकता उससे पहले क्या था कुछ भी पता नहीं था और इसलिए हम कहते हैं इस धर्दी का और खास्त और प्रभारत का एकी चनातर धर्म है नहीं धर्द का रस्थित था क्योंकि ये तो द्वापर की बात है द्वापर के तत्काल बात को कल्यूग आ गया है त्वापर के अंत में एक लंबे समय तक प्रभु की लीला का एसास इस देश स्वास्यों को प्राप्त वबा था उसन की किरपा द्रिष्टी इस देश पर पड़ी थी सनातन धर्मावलंबियों पर पड़ी थी पुरी दुनिया में कि वह समातन ही समातन धर्मावलंबी थे और वहां से यात्रा प्रारणग होती है कल्यूप में हम इतने वर्स आगे बढ़ चुके हैं याद करिए उससे पहले त्रेता रहा होगा उससे पहले सद्यूग रहा होगा एक लंबा इध्यास एक लंबी थाती विरासत हमारे पास जिसको हमारे पुझे संतों ने इनकी विरासत ने समहाल करके रखा है और आज भी अपने भार्मी गायुजनों के मात्यम से इस प्रकार के आयुजनों के मात्यम से इस विरासत के संग्रक्षन के लिए कफा वारता के मात्यम से भोजबत्रों के मात्यम से पांड़ लुपियों के मात्यम से गुरु सिस्य की परंपरा के मात्यम से उसके संग्रक्षन का काम किया और उसी विरासत का हिस्सा बनने के लिए उसके साथ विकास की पुड चोड़ने के लिए हम लोग आज यहाँ पर एकत्र हुए है और मैं धन्यवातूं का यहाँ के जन्प्रत्रिदियों को ब्रजतीर्थ विकास परिशत को और खास तौर पर यहाँ के मन्य विधायक और यहाँ के मन्य सांसर दोनों को जिन्होंने यहाँ पर यहाँ के सांस्कृतिक कारिक्रमों के मंचन के लिए पांस जन्य प्रेक्षाग्रे दिया है कितना भब्ब्रेक्षाग्रे हमारे भफ्रा बिंतारुक को टाफ्त हो गया है कितना बग्वे मिल गया है लगबग एक हजार दर्सक एक साथ यहां पर आ जाएंगे और उसमें भी आपने देखा यहां पर कि इसमें पहला मंचन होने जा रहा है भारत की कला जगत की एक प्रठ्ठार अदाकाद और आपकी सांसत स्रिमती हिमा बाहने मंचन पर आये हैं मैं उनका भारी हूँ कि वहाँ अपनी पूरी साथ सचा के साथ ही यहां पर मंचन पर आ गए और आप प्रजवासी इस बात के लिए सोवा के साथ ही है कि उनके मंचन के लिए उनकी फिल्मों को देखने के लिए आप पहले यहां से आगरा और पता निक कहां खां जाते रहे होंगे आज वेव यहां के फिरी में मंचन के मातनें से कला के महत्व के वारे में आपको बता रही है उसके प्रती समर्पन का भाव, यहां की विकास के प्रती उनका समर्पन का भाव क्योंकि मुझे याद है जब आप पहली बार यहां से संसत बनी मैं भौचक था मैं संसत में भी संसत था सबसे पहला मुझता हिमा जी ने उठाये था संसत में उन्हाने कहा था क्या यमना मैया को सुद्ध होने का अधिकार नहीं है विकास के लिए यहां के 84 कोसी परिकर्मा को बनना चाहिए वह यहां ब्रिज जेत्र के भौदिक और अध्यात्मिक उन्यन के लिए त्यंतों महत्तों पूर्ण है यहां के विकास के कालेओं में एक सकारत में प्योगतान और वह लगातार आगे बढ़ा आंत्रिक साथ सज्जा के लिए एक सकारत में योगतान यहां के विदायक पंडिस्रिकान के सरमाटी ने यहां की आंत्रिक विवस्था को यहां के मन्य जन प्रतिनियों ने किस रूप में यहां मत्रवा ब्रिंदावन नगर निगम बनना चाहिए फिर तीर फिर छेद्र भोसित होने चाहिए फिर यहां की बर्यादा और यहां की आध्यात्मिक परंपरा के उसार हम उन कारिक्रमों को आगे वढ़ा सकें आज ये धीरे धीरे मूर्त रूप लेता जा रहा है और आज यहीं पर ही प्रख्यात वजन गाएका पत्मनी और फूरी के एक एलबम को भी यहां पर सुभारंब करने का उसर इस मांच जन्य प्रेक्षा गरे में मिला है मैं उनको पत्मनी जी को भी उनकी पुरी टीम को भी इसके लिए से बढ़ाई देता हूँ अपनी शुक्ता मैं देता हूँ बैन और भाईयों आज एक हजार सेंटीस करूर रुपी की परियोजनाओं का यहां पर लोकारपन और सिलानियास हो रहा है इन लोकारपन और सिलानियास के कारिक्रमों के साथ ही यहां पर हम लोग इन सभी कारिक्रमों को आगे बढ़ाने का काम कर रहे हैं एक एक चीज आपको यहां की विरासत के साथ जुड़ करके देखने को मिल लए है और कितना भव्य प्रिक्षा करें आपको मिल लिया है आपके कारिक्रम यहां पर हो पाएंगे हर प्रकार कायोचन यहां पर हो पाएंगे सहीद लक्षिमन समारक भौन यहां भारत की विरासत के परती सम्मान का भाव भारत की सुतंधरता संग्राम सेनानियों भारत के जवानों की परती सरदा का भाव बिक्त करने का एक मंच है कुस्म सरोवर इसे भी यहां पर आज कुल्ड़पधार करके लाइट एंड साउंड करिक्तरम के साथ इसको जोडने का काम सिराधरानी मंदिर में बरसाना में अब रोपे भी आज प्रारम हो गया है हमें हमारे बुजर वसंद जो पहले पैदल ही चड़ जाते थे मैं आज पुझे फुर्डोल जी मराज को देख रहा था इस उम्र में भी मैं सत्मुच उनका सम्मान करूँगा उनको नमन करूँगा इस उम्र में भी उनके मन में इच्छा सकती वही वही जज़वा ठीक है सरीर का उम्र के साथ भौतिक काया है वहाँ अपना एक समय तक साथ देता है लेकिन जजवा है एक समय था, पूरी परिकर्मा करते थे, कई बार वहाँ जाते थे लेकिन समय के अनुप उस परकार की सुविधा देना ये अस्थान ये प्रसासन और सासन की जम्मिदारी बनती है और आज पिदी पिदी मोट पर ये सुविधा बरसाना के लिए उपलब्द हो चुकी है यहाँ पर भी सुविधाई होनी चाहिए और मुझे लगता है विरासत के संक्रक्षान उसकी आध्यात्मे को और सांस्कृतिक पैचान को बनाए रखते वे उसको विकास की एक नए करेवर की रूप में हमें प्रस्तुत करना ये आज क्या हो सकता है इसके साथ ही यहाँ पर गोवरधन की तैसील वहाँ का भी लोकारपन हो रहा है वहाँ के मने बिधायक जिको मैं फिर दैसे इसके लिए बढ़ाई देता हूँ अन्या बिकास से जुड़े वे तमाम कारियाद यहाँ पर हम लोकाद यहाँ पर आज उसका लोकारपन कर रहे हैं और बिकास की भी तमाम योजनाओं का जिसमें गोकुल बैराज की अपिस्ट्रीम है जहाँ पर हम सब की आस्तार मनेता है कि वासुदेव जी ने भग्मान कृष्ण को गोकुल तक पहुँचाने का काम वहीं पर यमनाजी को पार किया था वहीं वासुदेव वाटिका का निर्मान भी हम लोग करने जा रहे हैं और बड़ी यादि लगभग पैतालीस करूर रुपे की लागत से उसके एक बड़ी योजना हम लोग ने तयार किये उसको आगे बढ़ाने के लिए एक प्रेटन जनशुदा केंदर बरसाना के लिए भी आज यहां पे स्वेकर तो हुआ है इसी प्रकार से और भी अन्य विकास की योजनाओं को ले करके आज यहां पे कार्यव प्रारम होने जा रहे हैं बैन और भाईयों आज हम सब जम्हां पर आये हैं मैं आप सब को इस बात के लिए आश्वस्त करने के लिए आया हूँ कि यह जो डबल इंजन की सरकार हैं यह आपकी आस्ता का सम्मान करते दे आपको विकास की पत पर आगे वढ़ाना चाहती है प्रधान मंत्री मोदी जेने जो हम सब के सामने एक लक्से ते किया है 2047 तक भारत को विक्सित भारत की रूप में स्तापित करना है लेकिन यह विक्सित भारत नहीं होगा उसमें विरासत भी होगा और विकास भी होगा दोनों का समन्मे होगा गुलामी के अंसों को हमें सर्था समाप्त करना है और गुनामी के इस्वों को समाथ के तरते वे हमें एक ऐस नए भारत का जो अपने विरासत पर भी गौरब के अन्भूती करता हो विकास को उसके साथ जोड़ करके नए करियवर की रूप में स्तापित करता हो और शिक्रिश्ण जन्रमास्टमी इसी बात का संदेश हम सब को देता है हमें वरतमान की इन चुनोतियों को समझना पड़ेगा जो हम सब के सामने है भारत के सामने है सनातन धर्म के सामने याद रखना जो चुनोती सनातन धर्म के सामने है वही भारत की चुनोती है और जो भारत की चनौती है वही सनातन धर्यों की चनौती है। दोनों एक दूसे से अपने आपको लग नहीं कर सकते हैं। कोई एक दूसे से लग नहीं कर सकता। और मैं तो आज फुजे संतों कावान करूंगा। इस समय उनको स्वयम आगया करके पुरे समाज को इब जुट करने के सावहान के साथ आगे बढ़ना पड़ेगा। याद करिए अगर हमने तनिक भी भूल की इस समाज फिर से बटा। और जो साजसे हो रही हैं अगर वे सफन हुईं तो बांगला देश के अंदर जो कुछ हो रहा है। हिंदों पर जो यातना है ढ़ाई जा रही हैं। आप देख रहे हों कि किस प्रकार के अत्याचार हो रहे हैं। मंदिर तोड़े जा रहे हैं। हमारा मर्द, हमारा मंदिर, हमारी उपासनाविदी, हमारा सास्त्र, हमारे दर्शन, हमारी साधनापदती, तभी संख्सित हो पाईगी, तभी स्ख्सित हो पाईगी, जब इस सनातन भर्म है और ये देश स्ख्सित है, हमें इसके लिए कारे करना होगा लगातार कारे करना होगा प्रियास करना होगा एक-एक को जोड़ना पड़ेगा एक-एक को अपने साथ जोड़ना पड़ेगा भेत भाव के लिए कोई जगे नहीं होनी चाहिए बिभाजन कारी उन ताकतों को बेनकाब करना होगा जो क्योवल अपना उल्लु सीधा करने के लिए समाज को बांटना चाती है तमाम वादों के अधर पर बांटना चाती है उनके लिए रास्ट की कीमत पर राजनीती उनके लिए अभिष्ट हो गई लेकिन हमारे लिए राष्ट सरोपर्थम है राष्ट की कीमत पर कोई राजनीती नहीं हो सका हमें चुनना होगा पहले राष्ट को चुनेंगे उसके लिए किसी भी प्रकार के बलतान देने के लिए तयार होंगे लेकिन उसकी कीमत पर कोई राजमीति सुईकारिय नहीं है लेकिन आज जिस प्रकार के दृस्से दिखाई दे रहे जिस प्रकार की बाते हो रहे हैं जिस प्रकार की चीजें चल नहीं है आपने देखाओगा इन सब के मूबंद है पांलादेश की घंटा पर कोई बोलना नहीं चालता, क्योंकि उन्हें भै है, अगर उन बोलेंगे, तो उनके गोल बैंके सकते वे दिखाई देंगे, उनके पैरों के नीचे की जमीन, जिस पर वे लोग खड़े हैं, वे अंगारे उनको ही जलाते वे दिखाई दे रहे होंगे, और इसलिए वे मौन हैं, बोल नहीं सकते,